नमस्कार, प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे स्वर नाम सर्व नाम बेटा आपने अहले भी पढ़ा हुआ है दो शब्दों की मेल से बनता है सर्व प्लस नाम सर्व का अर्थ होता है सब का और नाम का अर्थ होता है नाम तो सवर नाम का सापदिक रद हुआ, सबका नाम समझने यागी? जैसे देखो, हम किसी भी वस्तु का, या किसी भी प्राणे का, या किसी का भी हम बार-बार में नाम लेते हैं जैसे आपकी पुस्तक में भी बताया है कि लोमडी ने अंगूर की बेल देखी, लोमडी अंगूर देख ललचाई, लोमडी ने चलांग लगाई, लोमडी अंगूरों तक ने पहुँच पाई, लोमडी यह कहती हुई चलपडी की अंगूर खटे हैं अब आपने देखा बेटा यहां कि लोमडी लोमडी बार बार में हर पंक्ती में आ रहा है हर वाक्य में शुरुवात में हम लोमडी शब्द का प्रियोग कर रहे हैं ये पढ़ने में भी अच्छा नहीं लगता और नहीं सुनने वाले को भी अच्छा लगता है तो हम ये संग शब्द के स्थान पर स्वर्वनाम शब्दों का प्रियोग करते हैं, तो वो पढ़ने वाले को भी अच्छा लगेगा और सुनने में भी अच्छा हो, तो हम इसको अगर स्वर्वनाम शब्द के मध्यम से बोलते हैं, तो आईए हमारा जो पंक्तिया हैं, वो इस परकार होंग लोमडी ने अंगूर की बिल देखी वह अंगूर देख लल्चाई उसने चलांग लगाई वह अंगूरों तक ने पहुच पाई वह यह कहती हुई चलपड़ी की अंगूर खटे हैं अब देखा आपने की लोमडी के स्थान पर हमने वह यह उसे उसने इन शब्दों का परियोग किया और ये वह उसे उने इन शब्दों को हम कहेंगे सरवनाम स्वरनाम मतलब संग्या के स्थान पर हमने जिन शब्दों का परियोग किया है उसे कहते हैं स्वरनाम परिभाशा की द्रिष्टी से हम व्याकरण की द्रिष्टी से देखें या परिभाशा की द्रिष्टी से ले देखें तो जो शब संग्या के स्थान पर प्रियोक किये जाते हैं उसे सरवनाम कहते हैं समझ में आगी जैसे हमने लोमडी का उधारन देखकर किया था अब है स्वरणाम का प्रभाव कि किन किन चीजों के लिए स्वरणाम का उस पर असर होता है या उसका प्रभाव होता है सबसे पहले देखिए स्वरणाम शब्द पुलिंग और स्ट्रिलिंग दोनों के लिए प्रियोग के जाते हैं लिंग बदलने पर स्वरणाम सब्दों में कोई अंतर नहीं आता मतलब कहने का क्या है यहां आर्थ कि पुलिंग और इस्त्री लिंग लिंग का अगर हम परियोग करते हैं और उनको बदलते हैं तो वहां हमारे स्वरणाम सब्द का जो है उसमें कोई अंतर नहीं आता जैसे देखिए ये पुलिंग के मैं उधारन के मादब से आपको बताना चाहते हूं वहे मेरा घर है वहे यहां आमने स्वरणाम लगाया ठीक इसी परकर वहे मेरी बेहन है यहां स्ट्रेलिंग है वहन लेकिन वहे जो है ये शब्द यहां नहीं बदला अथार स्वरणाम का स्ट्रेलिंग या पुलिंग के कारण कोई परभाव नहीं होता एक और एक्जम्पल देखना मैं खेल रहा हूँ अब मैं क्या है स्वरणाम खेल रहा हूँ रहा हूँ मतलब हमारा हमें पता चलता है कि यहाँ पुलिंग है और ठीक इसी को अगर हम स्त्री लिंग के वाक्य के अंसार बदलें तो मैं खेल रही हूँ यह देखिए मैं खेल रही हूँ तो मैं जैसे पुलिंग में था ऐसे ही हमने स्वरणाम शब्द का प्रयोग किया है लेकिन स्त्री लिंग हमने यहां बदल दिया खेल रही हूँ मतलब यहां स्त्री है स्त्री लिंग का प्रयोग हूँ तो आपने देखा कि पुलिंग और स्त्री लिंग के कारण स्वरणाम में कोई अंतर नहीं आता है या कोई परभाव उस पर नहीं पड़ता है एक और एक् अरही हो यह स्त्री के लिए प्योग गया है लेकिन तुम जो है हमारा जो स्वरणाम है यह तुम यह नहीं बदला तो कहने का ताथप्रिय है कि स्वरणाम के शब्दों में कोई भी परभाव नहीं पड़ता वो वैसे की वैसे रहते हैं जैसे आप ने तिनों उधारनों के माद्यम से देखा है आगे देखिए स्वरणाम सब वचन से प्रफावित होते हैं हमने देखा कि स्वरणाम लिंक से कोई उसका फर्क नहीं पड़ता लिंक का स्वरणाम के उपर कोई प्रफाव नहीं होता लेकिन वचन का होता है जैसे देखिए हम खेल रहे हैं मैं था एक वचन लेकिन धेंड हैं तो स्वर नाम वह की बजाई हेстался के अधार पर प्रभावित होता है और बदल जाता है जैसे देखी एक और एक उधारण के मात्यम से कि वह घर जा रहा है वह मतलब एक है वो एक वचन में है लेकिन वे घर जा रहे हैं वे यानि बहुवचन है तो कहने का यहां अर्थ है कि लिंग के अधार पर स्वरणाम के शब हैं भावचन में परिवर्टन होता है यह बदलते हैं आपके पुस्तक में कुछ एकजामपल भी दिए हुई है उधारण दिए हुई है जैसे एक वचन के जो है चो हैं मैं मैंक का हम हो जाएगा बहुवचन में तू का तुम तुम का तुम्हें या तुमहारा मुझ educación या मेरे मेरी मेरी का जैसे अगर एक वचन या बहुचन में होगा तो हमारा ठीक है और तेरे तेरी यह है यह का क्या बन जाएगा यह वह का वे कौन का कौन ही रहेगा जो का जो का एक वचन और बहुचन में ऐसे ही रहता है लेकिन इसका इनोंने या इनोंने बन जाएगा उसका तो इस तरह कहने का तद्प्रीय है की हमारा स्वरणाम शब्दों में लिंक कोई परवाव नहीं पड़ता लेकिन जब हम वजन का प्रियोग करते हैं तो उस वाक्य में स्वरणाम शब्द में बदलाव आता है अब है आपके स्वरणाम के कितने भेद होते हैं व्याकरण की दृष्टी से बेटा आपके स्वरणाम के छे भेद होते हैं सबसे पहला है पुरुष वाचक स्वरणाम पुरुष वाचक स्वरणाम किसे कहते हैं पुरुष का यहां अर्थ ही आपको पता है कि व्यक्ति से होता है व्यक्ति विशेश से होता है तो सुरणाम में यह भेद वक्ता क्या धार पर होता है मतलब पुरुष वाचक में मैं तुम और वहे तीन लोगों के लिए बताया गया है पुरुष वाचक जिसमें एक बोलने इवाला एक सुनने वाला और तीसरा अन्य तिसरा कोई एक Mensch होता है प्लेर है मतलब पुरुषवचक जो सरण नाम होता है इसमें व्यक्ति जो होता है वो एक तो खुद जैसे मैं बोल रही हूं और आप सुन रहे हैं लेकिन अगर हम किसी तीशरे के बारे में बात करते हैं तो अन्या बुझाता है देखी जैसे इसके पूरुषवचक स्रवणाम के विए 3 भेध होते है उत्तम पूरुषवचक मध्यम पूरुषवचक और अन्या पूरुषवचक में जो सुरुनाम शब्द बोलने वाला अपने लिए परियोग करता के जाता है। उसे उत्त्म पुरुषषवाचक कहते है। जैसे देखिए मैं बोल रही होँ। तो मेरे लिए मैं अपने लिए क्या प्रयोग में लाऊंगी? उत्त्म पुरुषवाचक्य सरुनाम। मैं अभी पढ़ा रहा हूं या मैं अभी पढ़ा रही हूँ, clear है, हम सब एक है, हम, मतलब हम, हमारे लिए प्रयोग है, जो चीज, वक्ता स्वैम के लिए, मैं, मेरा, हम, हमारा, इनका ध्यान रखना है, यहाँ हमें, उत्तम पुरुशवाचक स्वरणाम में, जो स्वैम के लिए प्रयोग में लाए, वक्ता अपने ल वक्ता स्वरणाम कुछ शब्द सुनने वाले के लिए प्रयोग में लगता है जैसे मैं बोल रहे हूँ लेकिन आप सुन रहे हैं तो आप क्या हैं हमारे मध्यम पुरुषवाचक स्वरणाम जैसे अमित अब तू घर चला जा या अमित अब तू घर जा वो अपने लिए जब प्रयोग में करता है तो उसे उत्तम पुरुषवाचक स्वरणाम कहते हैं और जब शुरोता के लिए बोला जाता है तो वो होता है मध्यम पुरुषवाचक स्वरणाम तीसरा है अन्य पुरुषवाचक स्वरणाम ये किसी तीसरे के लिए प्रियोग होता है ना तो बोलने वाले के लिए ना लिखने वाले के लिए ना सुनने वाले के लिए बलके किसी अन्य के लिए जैसे वह अभी अभी आया है अब वह ना तो सुनने वाला है ना ही बोलने वाला है ये तो किसी तीसरे अन्य के बारे में बताया है जो हमारे सामने नहीं है उन्हें खेलने दो ना ही ये वक्ता है ना ही ये शुरोता है बलकि ये अन्य तीसरा है दूसरा भी इते है निश्चे वाचक जैसे कि आपको नाम से ही पता चलेगा निश्चे यानि जिसमें किसी निश निश्चित वस्तू या निश्चित व्यक्ति के बारे में बताते हैं जैसे देखिए अगर हम कहते हैं कि यह पतंग मेरी है वह पतंग मेरी है मतलब इसमें निश्चित पता है कि यह किसकी है मेरी है यह तुम्हारी मटकी है अब इस मटकी किसकी है यह तुम्हारी है इसका मतल क्या होगा निश्चित स्वरणाम ठीक है निश्चित वाचक स्वरणाम जैसे यह पुस्तक मेरी है तो मुझे पता है यह पुस्तक मेरी है तो यह निश्चित वाचक स्वरणाम हुगा तीसरा है ए निश्चित वाचक जिसमें स्वरणाम सब किसी निश्चित व्यक्ति का बोध नहीं कराता मतलब हमें किसी के बारे में संदे होता है पका नहीं पता होता जैसे कोई कुछ किसी इस तरह के शब्दों का वहां प्रयोग किया जाता है जिसमें किसी निश्चित चीज का पता नहीं चलता जैसे देखिए किसी ने दर्वाजा खट-कट आया है, अब दरवाजा खट-कट आया है, कि दरवाजा खट-कार आया है, कोई खट-कार आया है, लेकिन खोन खट-कार आया है, ये नहीं पता, तो हम यहां कहेंगे, किसी ने दरवाजा खट-कट आया था, खट-कट आया था, ये तो हमें पता है, लेकिन किस ने ख ही तो इसमीं हँमें ए्य निश्च्र स्वराणाम मानेंगे किसी की घड़ी किर गई अब हमें क्योँ घ्ड़ी गए मिली है दिक रही है लेकिन हमें यह नहीं पता कि हो कि है तो इसे कहेंगे कि इस स्वरणाम को फिस में पहले कोई रहता था यह हमें पता है उस घर को देखकर कि यहां कोई रहता था लेकिन यह नहीं पता कि कौन रहता था इसलिए यह ए निश्य वाचक स्वरणाम होगा अगला है प्रशन वाचक स्वरणाम देखो बेटा आपको पता है कि प्रशन वाचक आपको नाम से ही पता चल जाएगा कि किस जिस स्वरणाम के वक्य के अंत में प्रशन चिन लगा हो तो उसे कहते हैं प्रशन वाचक स्वरणाम या फिर जिसमें कब क्यों कहां किसे इस तरह के प्रशन पुछे जाएं जैसे देखिए बाहर कौन खड़ा है अब इसमें प्रशन किया गया है कौन बोल कर तो इसका आंसर हमें मिल रहा है इसका उत्तर हमें मिल रहा है कि बाहर कोई खड़ा है यह हमें पता है और कौन खड़ क्या हो रहा है कब क्यों कहां किसे किसलिये इन शब्दों का प्रियोग जिन वाक्यों में किया जाता है उसे कहते हैं प्रशन वाचक स्वरणाम आगे देखिए संबंद वाचक आपको पता है कि जो सब्द वाक्य में आए दूसरे स्वरणाम के साथ संबंद बताता है मतलब एक स्वरणाम होता है लेकिन उसमें उसी से मिलता जूलता दूसरा भी होता है आपस में वो मिले वे होते हैं जैसे देखिए जो सो जैसा वैसा जिसने उसने जितना उतना इस तरह के जैसे जैसी करनी वैसी भरनी जैसा बोया वैसा काटा जो करेगा सो भरेगा जिसकी लाठी उसकी भैस आपने जिसे पढ़ाया उसे ही सफलता मिली मतलब यह एक स्वरणाम का दूसरे स्वरणाम के साथ आपस में संबंद होता है तो उसे कहते हैं संबंद वाचक स्वरणाम क्लियर है जिसके लाठी उसकी भैंस जैसे को तैसा अगला है हमारा निजवाचक स्वरणाम निज़ का अर्थ ही बेटा होता है स्वेम जो स्वरणाम सब स्वेम के लिए प्रियोग होता है उसे निजवाचक स्वरणाम कहते हैं जैसे अपना अपनी अपने मतलब स्वेम के लिए हम कोई भी कारिया करते हैं जो खुद के लिए करते हैं किसी भी कारियर के लिए या किसी भी काम के लिए जिस वाक्य में हमें स्वैम के बारे में ही किया जाए या स्वैम के लिए किया जाए जैसे देखी हम अपने करतवियों का पालन करेंगे हम अपने मतलब हम तो बहुआ चाहने लेकिन अपने लिए म किसके माध्यम से किया अपने माध्यम से तो जिस स्वरणाम में अपने या स्वैम के बारे में आता है उसे कहते हैं निजवाचक स्वरणाम जैसे मैं अपने आप खाना बना लूँगी या मैंने अपना ग्रहकारिये स्वैम कर लिया इस तरह के वाक्य को कहते हैं निजवाचक स्वरणाम जिसमें स्वयम के बारे में बताया जाए क्लियर है तो आज हमने स्वरणाम पढ़ लिया है आपको एक बार दुबारा से पूरे लेसन के रिविजन करवा देती हूँ जैसे हमने जो में चीजे करी थी कि स्वरणाम का सब्दिक अर्थ सबका नाम आमने पढ़ाई था सर्व यानि सबका नाम का नाम होता है तो सब्दिक अर्थ इसका होता है सबका नाम अगर प्रिक्षा में प्रशन आ जाता है कि स्वरणाम का शब्दिक अर्थ बताई ये तो आप कह लिखोगे स्वरणाम का शब्दिक अर्थ होता है किसी भी शब्द की बार-बार आवर्ती होती है तो वो शब्द कहने और सुनने वालों को अच्छा नहीं लगता इसलिए हम उन संग्या सब्दों के स्थान पर मैं तुम वहां उसने किसका उसका इस तरह के शब्दों का परियू करते हैं और यह शब्द होते हैं स्वार नाम की छी बेत होते हैं पुरुषवाचक, निश्यवाचक, एनिश्यवाचक, परशनवाचक, संबंधवाचक और निजवाचक स्वार नाम का कहां परभाव पड़ता है लिंग बदलने में स्वार नाम का रूप नहीं बदलता मतलब जब हम वाक्य में link परिवर्थन करते हैं कि स्त्री-link से pulling या pulling से selling करते हैं तो हम जो स्वरणाम का शब्द का परियों करते हैं वो वैसे की वैसे रहता है उसका pulling के आनुसार बदलता नहीं है ठीक है वचन के हिसाब से वचन जब हमारा बदलता है एक वचन होता है तो स्वरणाम अलग होता है लेकिन जब वही वाक्य में हम बहुचन का प्रियोग करते हैं तो स्वरणाम अलग हो जाता है जैसे मैं होता है कि मैं कारिय कर रहा हूं एक वचन है लेकिन अगर हम वही बदलते हैं सबसे सीधी सी बात है आपको दो चार बाते याद रखनी हैं कि इस तरणाम का शाब दिकर्थ शाब का नाम होता है यह संगय के स्थान पर प्रियोग में लाए जाता है और इसके छे भेद होते हैं पुरुष वाचक जिसमें श्रोता वक्ता और अन्य निश्चे वाचक में जिसमें किसी भी चीज के बारे में निश्चित रुप से पता हूँ ए निश्चित जिसमें हमें संदे होता है कोई कहां कुछ इस तरह के शब्दों का प्रियोग होता है और प्रशन वाचक में आपको पता ही है कि प्रशन वाक्य के अंत में प्रशन चिन लगा ह होता है और कब क्यों कहां किसने किसे इस तरह के शब्दों का प्रियोग किया जाता है संबंद वाचक में एक स्वरणाम का दूसरे स्वरणाम के साथ संबंद होता है जैसे जैसे को तैसा जैसी करनी वैसी भरनी जिसकी लाठी उसकी बैस मतलब एक सवरणाम दूसरे सवरणाम से के साथ उसका मिलता जुमता है वो एक दूसरे के साथ उसका संबन्द होता है निजवाचक जिसमें निजगार्थ स्वेम होता है और वो स्वेम के बारे में ही वाक्य में बताया जाता है और लिंक से स्वरणाम का रूप नहीं बदलता है जैसा आपने पढ़ा है अभी और वचन के अमसार लिंक स्वरणाम शब्द का रूप में बदलाव आता है एक वचन में अलग से हम प्रयोग करते हैं लेकिन जब हो वचन आता है तो स्वरणाम का रूप बद ठीके बिटा इसको ध्यान से पढ़ना और फिर हम आगे का काम करेंगे धन्यवाद